प्रणाम दोस्तों, मैं अभी आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ़ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आप सभी को हैप्पी बसंत पंचमी की बहुत सारी शुभकामनाएँ और आई होप आप सभी अच्छे ही हैं। और माफ़ी चाहूँगी, बहुत टाइम से मैं अपडेट नहीं दे पा रही थी। आप सभी को पता है मेरी थोड़ी तबीयत डाउन थी। फाइनली मैं बहुत अच्छा फील कर रही हूँ, बहुत अच्छी फीलिंग में हूँ। बट ये जो समय था मेरे लिए बहुत ही प्यारा और बहुत ही अमेजिंग वाला रहा, बिकॉज़ इसमें मुझे बहुत सारी चीज़ों को लर्न करने को मिला एंड बहुत सारी स्पिरिचुअल एनर्जी से कनेक्ट होने को समय मिला, क्योंकि कहीं ना कहीं डे टू डे लाइफ में इतना सारा बिजी थी कि स्टडी भी करना एंड चैनलिंग करना, लोगों से क्लासेस में टाइम देना एंड सबकी रीडिंग्स करना, तो शायद कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों की वजह से मुझे मतलब एक ब्रेक चाहिए था जो कि मैं खुद से नहीं ले पा रही थी, तो कहीं ना कहीं डिवाइन ने वो मुझे ब्रेक दिया। फाइनली सब अच्छा है, सब ठीक है, लेकिन आप सबको मैं कुछ कहने आई हूँ और हो सकता है कि कुछ एनर्जीज आपके साथ में चल रही हैं। तो एक्चुअली में क्या है ना कि ये फुल मून तक का जो हमारा समय है, मैं पिछली भी वीडियो में बताई हूँ, जो लोग यहाँ मेरे को सुनते आ रहे हैं शुरू से, तो आपको ध्यान होगा मैंने बोला था कि new moon to full moon का जो समय है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है हम सब के लिए। लेकिन न्यू मून से और चार से पाँच दिन का थोड़ा सा इमोशनली हमें इफ़ेक्ट होगा, लेकिन उसके बाद एनर्जीज हमारी बहुत अच्छी एंड बहुत काम और पीस में रहेंगी। लेकिन अब जो ये काम और पीस तो रहेगा, ऑफ कोर्स रहेगा, बट कहीं ना कहीं हमारी कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स या हमारी खुद की गलती से हम एनर्जी को ख़राब कर सकते हैं। तो उन चीज़ों को आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, क्योंकि ये फुल सम, जो फुल मून का समय है और जो कि टू ट्वेंटी टू जो हमारा आ रहा है न्यू पोर्टल, यानी कि ये सेकंड पोर्टल है इस मंथ का, टू टू पोर्टल का जो एक मेजर ओपनिंग हो रही है, यानी कि जो टू टू का पोर्टल खुला था, यानी कि दो फरवरी को जो हमारा पोर्टल ओपन हुआ था, वो एक स्टेज शुरू हुई थी स्पिरिचुअल लाइफ से लेके हमारी विश को लेके, हमारी क्लींजिंग से लेके हमारी पूरी एनर्जी को प्योरीफाई करने के लिए वो एक वो एक स्टेज ओपन हो गई थी, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे हम मिड में आए तब हमारी चीज़ें हायर हो गई, यानी कि सरफेस लेवल पे आ गई। लेकिन जैसे जैसे हम अब इसकी एंडिंग पॉइंट पे जाएंगे, अब हमें शुरू होगा इसका रिवॉर्ड्स मिलना, अब शुरू होगा हमारा स्पिरिचुअल कनेक्शन बनना। सबसे ज़्यादा ये हाई लेवल पे स्पिरिचुअल कनेक्शन को ही क्रिएट करेगी। लेकिन एक और बात मैं यहाँ आपको हल्की सी बताना चाहूँगी, इससे कहीं ज़्यादा जो हमारा थ्री थ्री का पोर्टल है, ये हम सब के लिए एक ऐसा साबित होगा जो कभी नहीं हुआ, क्योंकि ये उसी की शुरुआत के लिए यहाँ तक हमारी जो टाइम ऑफ पीरियड शुरू हुआ या टाइम लाइन शुरू हुई है, जैसे कि फुल न्यू मून से, और ये समय जो आपका बीता।
टू फरवरी से, तो ये समय आपकी पूरी क्लींजिंग, सरफेस लेवल पे हर चीज़ का आना, शैडो का रिलीज़ होना, शैडो के बारे में पता चलना, अपनी वीकनेस पता चलना, अपनी स्ट्रेंथ पता चलना, ये सारी चीज़ें आपको इस समय में पता चली। और उसके बाद अब जैसे कि ये समय थोड़ा सा आपको इमोशनली भी आपको थोड़ा सा इफ़ेक्ट देखने को मिला, कहीं ना कहीं आपने अपने आप को अकेला फील किया या कहीं ना कहीं कुछ ऐसे इमोशंस थे आपके दबे हुए जो बहुत हार्मफुल थे, बहुत ही जैसे कि आपको प्रॉब्लम्स देने वाले रहे, लेकिन आपने उनको भी हील करते हुए अब आपने थर्ड लेवल पे यानी कि तीसरी स्टेज पे अब आप पहुँच चुके हैं। यहाँ पे जब आप पहुँचे हैं तो यहाँ पे आप बहुत काम एंड रिलैक्स एनर्जी तो फील फील कर ही रहे हैं। ऑफकोर्स आप डीएम और डीएफ की एनर्जी को भी फील कर पा रहे हैं, साथ में आप रिलेशनशिप में भी आ रहे हैं। लेकिन ये जो समय है आपका, इसमें एक चीज़ जो आपको हो सकता है कि यहाँ पे कुछ हमारी जो सोल फैमिली है उनको कुछ इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी को बॉडी पेन हो रहा है इस समय बहुत ज़्यादा, ठीक है, और किसी किसी को क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा अंदर बहुत लो फील हो रहा है, एनर्जी अंदर से लो फील हो रही है। तो ऐसा लग रहा है कि जैसे कि मैम तो बोल रही है कि हाई एनर्जी है, लेकिन हम हाई एनर्जी को कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं एंड हम अपने आप में हाई फील नहीं कर पा रहे हैं, हम अपने आप में डाउन फेस में अपने आप को फील कर रहे हैं। तो यहाँ पे दो चीज़ें आपको देखने को या समझने की ज़रूरत है कि पहले तो आपको ये देखना है कि कहीं ना कहीं आपकी कोई ना कोई क्रेविंग चीज़ जो है इस इन दिनों एक्टिवेट हो गई होगी, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा बारीकी से देखिएगा अपनी रूटीन लाइफ को कि यहाँ पे आपको किस चीज़ की क्रेविंग ज़्यादा हो रही है। कुछ लोगों को यहाँ पे कुछ मीठा खाने की क्रेविंग बढ़ रही बढ़ी हुई है। कुछ ऐसा है कि मुझे मीठा खाना है, जबकि आप खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन अभी आपको बहुत दिल कर रहा है मीठा खाने का, बहुत ज़्यादा आप चॉकलेट, केक्स या कुछ ना कुछ मिठाइयाँ वो सब कंज्यूम कर रहे हैं, लेकिन आपको इस चीज़ के लिए रुकना होगा। क्यों? क्योंकि ये जो क्रेविंग है आपकी मीठे खाने की, ये आपके रूट चक्रा को क्या कर रही है, इफ़ेक्ट कर रही है और साथ ही साथ में हमारे बॉडी सिस्टम्स को भी इफ़ेक्ट कर रही है। आप सभी जानते हैं स्पिरिचुअल लाइफ में चीनी का रोल बहुत कम रखा जाता है, बिकॉज़ ये जो हमारे जो मेडिटेशंस जब लोग करना करते हैं, साधना जब करते हैं, तब हमें नमक और मिर्ची और और ये जो मीठा है उसको बहुत नॉर्मली बेस पे रखा जाता है। इसीलिए बोला जाता है ना कि तामसी भोजन, यानी कि शुद्ध तामसी भोजन करना चाहिए, कम गरिष्ठ भोजनों का यूज़ करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इस समय जब हम मेडिटेशन अवस्था में होते हैं या फिर हम स्पिरिचुअल लेवल पे जब हम कनेक्ट हो रहे होते हैं, तब हमारी जो सोल है, इनर सोल है, वो थोड़ा हल्का फील करती है, यानी कि हमारी जो बॉडी है अर्थ की ग्रेविटी से बहुत कनेक्टेड होती है, ठीक है, जिसके वजह से हम, हमारी सोल उसमें अटकी हुई है, हमारी बॉडी के साथ में, मतलब फंसी हुई है, इमोशंस के ज़रिए, फीलिंग्स के ज़रिए, पेन के ज़रिए, किसी न किसी रिलेशनशिप रिलेशनशिप के ज़रिए, मतलब हम यहाँ पे फंसे ही हुए हैं, दबे ही हुए हैं। लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो हमारी चीज़ें जब कम होती हैं तो हमारी और बॉडी के बीच में, यानी सोल और बॉडी के बीच की जो ग्रेट ग्रेविटी है, ये जो कनेक्शन है वो थोड़ा सा हल्का हो जाता है, और जिसके बाद हम एस्ट्रो ट्रैवल और टेलीपैथिकली या डिवाइनली कनेक्शन या बहुत कुछ डिफरेंट डिफरेंट प्लानेट्स के हम चक्कर या भ्रमण या बहुत सारी चीज़ें हम कनेक्ट कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि उस समय हमारी जो सोल की वाइब्रेशन है वो हाई है और बॉडी की जो वाइब्रेशन है वो लो है। तो अगर आप इस समय बहुत ज़्यादा मीठा या बहुत ज़्यादा आप खा रहे हैं तो प्लीज़ कम कीजिए, क्योंकि इससे आपका बॉडी सिस्टम इफ़ेक्ट पड़ रहा है, बॉडी पेन आपको हो रहा है, साथ ही साथ में आपका रूट चक्रा इनबैलेंस हो रहा है। और इस समय में रूट चक्रा का इनबैलेंस होना बहुत ही गलत बात है, क्योंकि यहाँ पे हम डायरेक्टली एनर्जी रिसीव कर रहे हैं, डायरेक्टली हम एक कॉस्मिक एनर्जी से कनेक्शन में चल रहे हैं। तो इस समय हमें ये ध्यान रखना है कि हम क्या इनटेक कर रहे हैं, हम क्या ऐसा खा रहे हैं जिसकी वजह से हम खुद ही अपने दुश्मन बन रहे हैं। जो भी यहाँ पे ज़्यादा मीठा आप खा रहे हैं उनको बचना है, कम से कम खाइए, बहुत कम खाइए, ठीक है। और जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा तीखा खा रहे हैं, यानी बहुत ज़्यादा स्पाइसी आपको मन कर रहा है या बहुत ज़्यादा ऐसे कि लाइक बहुत चिली टाइप्स का या बहुत स्पाइसी टाइप के आपको बहुत क्रेविंग हो रही है, तो इससे भी आपको बचना है, बिकॉज़ ये आपके सोलर प्लेक्सस को इफ़ेक्ट कर रहा है। जब अगर आपका solar solar plex sorry solar plexus chakra अगर आपका इफ़ेक्ट में आ रहा है तो यहाँ भी आपकी स्पिरिचुअल बॉडी, क्योंकि आप सभी जानते हैं हमारे सेवन चक्रास सेवन स्पिरिचुअल बॉडी से कनेक्टेड हैं। तो पहला है फिजिकल बॉडी, दूसरा है मेंटल बॉडी और तीसरा है स्पिरिचुअल बॉडी। तो स्पिरिचुअल बॉडी आपकी जब स्टार्ट हो रही है तो वो आपकी इफ़ेक्ट में आ रही है। अगर आपका स्पिरिचुअल बॉडी यानी कि ऑरा, ठीक है, ऑरा अगर आपका इफ़ेक्ट में आ रहा है तो फिर आप किसी काम के नहीं है, मतलब कि आप कोई भी एनर्जीज़ को रिसीव करने के लिए प्रिपेयर नहीं है, बल्कि आप अपने ही अंदर की जो टॉक्सिसिटी है या टॉक्सिक एनर्जी है उसके बेस पे आप रिएक्ट करेंगे, उसके बेस पे आप रिफ्लेक्ट करेंगे, बिकॉज रिफ्लेक्शन की एनर्जी ऑलरेडी लगी हुई है। तो इस समय अगर आप अपने ही इश्यूज़ को रिफ्लेक्ट करेंगे तो ये हमारे लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि इन केस अगर हम अपने ही ब्लॉकेजेस को रिफ्लेक्ट करेंगे, उन्हीं में फंस के रहेंगे, तो हम एक लूप को क्रिएट करेंगे और उस लूप में फंस के हम अपनी जर्नी को एक, एक लेवल पे बॉन्ड कर लेंगे, एक लेवल पे स्टॉप कर लेंगे या हम स्टक हो जाएंगे। तो ये चीज़ करने से आपको बहुत अच्छे से बचना होगा। I know मैं बहुत डीप बातें कर रही हूँ, बट मैं चाहती हूँ कि आप इस चीज़ को बहुत क्लियर माइंड से समझें और इस चीज़ को समझ के काम करें, क्योंकि अगर आप जो इनटेक कर रहे हैं वो आपकी बॉडी को हार्म कर रहा है, आपकी बॉडी को प्रॉब्लम कर रहा है, जिसके चलते आपके चक्रास, आपकी स्पिरिचुअल एनर्जी इफ़ेक्ट में आ सकती है। क्योंकि ये फुल मून आपको बेअताशा एनर्जी दे के जाएगा, बहुत सारे बहुत सारी पावर से भरा हुआ है, तो पावर्स बहुत अच्छी आपकी कनेक्ट होंगी, इमोशनली आप बैलेंस होंगे, साथ ही साथ आपकी फेमिनिन एनर्जी इतनी हाई लेवल पे पहुंचेगी कि आप अपनी अस्तित्व को पहचानेंगे। और जैसे ही हमारी फेमिनिन अस्तित्व में आएंगी, जैसे ही फेमिनिन अपने आप को रिफ्लेक्ट करेंगी, अपनी हिडन टैलेंट को, हिडन एनर्जीज को समझेंगी, उसी तरीके से हमारे मैस्कुलिन भी हिडन एनर्जीज के कनेक्शन में आएंगे एंड अपने अस्तित्व को पहचानेंगे। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है रिफ्लेक्शन एनर्जी चल रही है, तो आप दोनों एक दूसरे को कॉपी कर रहे हैं, एक दूसरे को अंडरस्टैंड कर रहे हैं, एक दूसरे को लर्निंग करा रहे हैं, एक दूसरे को सिखा रहे हैं। तो ये चीज़ें अगर आप अपने अंदर कैरी करते हैं तो आप अपने लॉन्ग टर्म के लिए रीयूनियन को क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि यही वो समय है जहां आप अपने पार्टनर को बिना कुछ बोले, बिना कुछ समझाए उसको उस लेवल पे लेके आ सकते हैं जहां आपको ज़रूरत है। इस जर्नी में उस प्लेटफॉर्म पे लेके आ सकते हैं आप उनको जहाँ पे DM DF balance and merging and reunion शुरू होता है। तो ये समय आपके लिए बहुत प्यारा और बहुत ही वंडरफुल है, तो इस समय को बिल्कुल भी ज़ाया नहीं कीजिए। बेवजह की चीज़ों में फंसने से अच्छा है अपने आप को रिलैक्स रखिए, शांत रखिए और पीसफुल रहिए। थोड़ा सा अगर आपको फ्रस्ट्रेशन या आपको हैवीनेस फील हो रहा है तो ये एनर्जी आपके कहीं ना कहीं डीप इमोशंस में छुपे कुछ ऐसी एनर्जी हैं जिनको अपने आप में एक्सेप्ट और उनको फॉरगिवनेस करने के लिए रेडी होना है, क्योंकि वो चीज़ आपको रिफ्लेक्ट करके आपको दिखा रही है कि अब आप यहाँ पे डाउन हैं, यहाँ पे हाई है, मतलब आपके ही अंदर जो इमोशंस चल रहे हैं, ओवर थिंकिंग चल रही है, वो चीज़ आपको सिखा रही है एंड आपको बता रही है आपको क्या काम करना है और क्या नहीं करना है। तो अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगी, क्योंकि ज़्यादा मैं बोलूँगी नहीं, थोड़ा सा अपने आप को मुझे सिक्योर रखना है। तो अभी के लिए इतना मैसेज ज़रूरी था, लेकिन कल मैं ज़रूर बहुत सारी चीज़ें क्लियर करूँगी। लेकिन फ़िलहाल अगर आप ऐसी गलतियाँ कर रहे हैं तो प्लीज़ बचिए, अपने रूट चक्रा और सोलर प्लेक्सस चक्रा को सेफ रखिए, क्योंकि ये दो ही ऐसे चक्राज हैं जो हमें हायर लेवल पे लेके जाते हैं, हमें इनलाइटमेंट की तरफ लेके जाते हैं, ठीक है। तो अपने आप को बिल्कुल पॉजिटिव एंड रिलैक्स रखिए।
साथ में मेरी 21 और 22, मैं हिंदी इंग्लिश दोनों बोल रही हूँ, लेकिन 21 और 22 दोनों को क्वांटम थेरेपी यानी क्वांटम मेथड से हम थेरेपी करेंगे। हम अपने पोर्टल को ओपन करेंगे, अपने पोर्टल को हील करेंगे और उसमें किसी एक विश के साथ एंटर करेंगे ताकि हम अपनी उस विश को कंप्लीट कर पाएँ। तो इस सेशन के लिए आप जुड़ सकते हैं, आ, मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये दो दिन की रहेगी और इसका जो एनर्जी एक्सचेंज है नॉर्मल है, ट्वेंटी यानी कि ट्रिपल टू है, तो ये आप मेरे से जुड़ सकते हैं। नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में भी है, कमेटी पोस्ट में भी ये पोस्ट डली हुई है, तो वहाँ से भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।